हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी Embroidery wali salwar ki cutting। तो इस तरह से हमने फैब्रिक लिया है और इस फैब्रिक की एक साइड ऐसे Embroidery है और जो हमारी Embroidery ponche के ऊपर आएगी, तो इसी की आज मैं आपके साथ कटिंग शेयर करूंगी, बहुत ही सिंपल और एक इजी तरीके के साथ। और ये एक रिक्वेस्टेड वीडियो है। तो कटिंग करने से पहले हम फ्रेंड्स जो हमारे फैब्रिक की रॉन्ग साइड है उसके ऊपर हम निशान लगा लेंगे ताकि हमें बाद में स्टिचिंग करते टाइम कोई भी कन्फ्यूज़न ना हो। और दूसरी साइड के ऊपर भी हम इसी तरह से निशान लगा लेंगे। तो इस तरह से हमने निशान लगा लिए हैं। अब हम फैब्रिक को अच्छे से इस तरीके के साथ अच्छे से सेट कर लेंगे। और सेट करने के बाद हम नीचे देखेंगे हमें कितना पोंचा चाहिए, तो उसके अकॉर्डिंग हम इसकी लेंथ रखेंगे। मुझे इसका पोंचा नीचे से ढाई से ढाई इंच चाहिए, आप ढाई से तीन इंच भी रख सकते हैं, लेकिन मैं इसका पोंचा ढाई इंच रखूँगी। तो हम Embroidery से जहाँ से ढाई इंच पर निशान लगा लेंगे ऐसे, और जहाँ से हम लेंथ रखेंगे और जहाँ से हमारा पोंचा आएगा ढाई इंच का, और उसके बाद जो हमने निशान लगाया है वहाँ से हम लेंथ रखेंगे अपनी salwar की साढ़े पैंतीस इंच। और इसी तरह से हम दूसरे ponche के ऊपर भी निशान लगाएंगे। नीचे ढाई इंच पर निशान लगाकर उसके बाद हम लेंथ का निशान लगाएंगे साढ़े पैंतीस इंच, जहाँ से ढाई इंच पर निशान लगा लिया और उसके बाद हम पैंतीस इंच पर निशान लगाएंगे। और ऐसे निशान लगाने के बाद अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो इस तरह से फ्रेंड्स हम इसकी कटिंग करेंगे और उसके बाद हम नीचे से कट करेंगे जो हमने निशान लगाया है वहाँ से। और इस तरह से इसे कट कर लेंगे। और उसके बाद हम अपने ponche के अकॉर्डिंग अपने पार्ट्स की चौड़ाई रखेंगे। पोंचा मेरे पास साढ़े छः इंच है, तो उसके अकॉर्डिंग हम दोनों साइड तेरह तेरह इंच पर निशान लगा लेंगे। जी देखिए इस तरह से रखते हुए ऐसे निशान लगाएंगे तेरह इंच पर। अब निशानों को हम इस तरह से स्केल की हेल्प से सीधा कर लेंगे।
और जहाँ से भी इसे सीधा सीधा ड्रॉ करेंगे। और अब इसको हम जहाँ से कट कर लेंगे। और इस तरह से इसकी कटिंग हो चुकी है। दूसरे पार्ट्स को भी हम सेम इसी तरह से कट करेंगे। तेरह तेरह इंच पर निशान लगाकर उन्हें भी सीधा सीधा ड्रॉ कर कर इसकी कटिंग कर लेंगे, सीधा ड्रॉ कर लेंगे। तो इस तरह से फ्रेंड्स जो हमारे दोनों पार्ट्स की कटिंग हो जाएगी। और जो बचा हुआ फैब्रिक उसको हम अपने ponche में यूज़ करेंगे। जी देखिए ऐसे दोनों पार्ट्स की कटिंग हो चुकी है। अब हम बाकी के बचे हुए फैब्रिक को डबल फोल्ड हमने इस तरह से कर लिया है। इसमें से हम एक साइड से अपनी बेल्ट की कटिंग करेंगे और ऊपर से जो बंद वाली साइड है तो एक साइड से फ्रेंड्स हम इसकी बेल्ट की कटिंग करेंगे। तो बेल्ट की कटिंग करने के लिए हम आठ इंच पर निशान लगाएंगे। और इसको सीधा ड्रॉ करेंगे। जो सलवार की बेल्ट है मेरे पास तो उसको हम इस तरह से कट कर लेंगे और उसके बाद जितनी भी हमारी बेल्ट है उसके अकॉर्डिंग इसकी कटिंग कर लेंगे। जो बेल्ट है मेरे पास तो हम जहाँ से हाफ इंच छोड़ देंगे और बेल्ट है मेरे पास चौबीस इंच, हाफ इंच हम एक्स्ट्रा लेते हैं उसकी कटिंग कर लेंगे। तो इस तरह से जो हमारी बेल्ट की कटिंग हो चुकी है। अब हम जहाँ से कुंदों की कटिंग करेंगे तो कुंदों की कटिंग कर लिए करने के लिए हम लेंथ का निशान लगाएंगे साढ़े पैंतीस इंच और तीन इंच हम ponche रखेंगे। और इसी तरह से हम दूसरे पर भी निशान लगाएंगे साढ़े पैंतीस इंच का, तीन हम तीन इंच हम ponche रखेंगे। इस निशान को दूसरे निशान के साथ हम ऐसे मैच कर लेंगे और आसन रखेंगे हम साढ़े दस इंच। दूसरी साइड पर भी आसन साढ़े दस इंच रखेंगे। अब निशानों को हम इस तरह से इसके ऊपर इसकी कटिंग कर लेंगे।
और जहाँ से हम आसन को भी कट करेंगे तो जो ऊपर हमारी बंद वाली साइड है उसको भी हम कट कर कर अलग अलग कर लेंगे। तो इस तरह से फ्रेंड्स जी हमारी सलवार की कटिंग हो जाएगी। आई होप आपको हमारी ये कटिंग अच्छी लगी होगी, इजी लगी होगी। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। साथ में बेल आइकन को भी ऑन कर लीजिएगा ताकि आपको हमारे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। Thank you, thanks for watching.